तो दोस्तों, भले आज वाली notification 10 मिनट से ऊपर ही चले जाए, बट आप सभी ने ध्यान से सुनना है आज वाला अपडेट, क्योंकि आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। यहाँ पर 79 डिफरेंट कैटेगरीज में आपकी पोस्ट निकाली गई है, 79 डिफरेंट विभागों में आपके पोस्ट देखने को मिलेंगी। तो हिमाचल प्रदेश staff selection commission Hamirpur की तरफ से काफ़ी इंपॉर्टेंट notification जारी हुआ है। आप सब इन्हें ध्यान से सुनते रहना पूरी अपडेट को, आपको पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर बता दी जाएगी। सबसे पहले आपको बता दूँ तो आपकी रिक्वायरमेंट जो आई हुई है इसमें 79 पोस्ट होंगी, वो आपको नीचे बताऊंगा कौन कौन सी पोस्ट हैं। ओपनिंग कब से होगी? 30 तारीख से आपकी फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएंगे, 30 सितंबर 2022 से, और उनतीस दस उनतीस अक्टूबर 2022 तक आप फॉर्म भरते चलोगे, ये ध्यान रखना होगा। लास्ट डेट मैंने आपको बता दी, पूरी स्टार्टिंग डेट बता दी, लास्ट डेट बता दी। अब चलिए जहाँ पर कि किन किन कैटेगरीज में पोस्ट आखिरकार आपको देखने को मिलेंगी। सबसे पहले मैं बता दूं आपको 79 पोस्ट देखने को मिलेंगी यहाँ पर, 79 डिफरेंट कैटेगरीज में पोस्ट तो आपकी काफ़ी ज़्यादा होंगी, तो यहाँ पर आप सुनते रहिए पूरा अपडेट। सबसे पहले इंडस्ट्री सेरिकल्चर इंस्पेक्टर की रिक्वायरमेंट आउट की गई है, यहाँ पर 12 पोस्ट होंगी। फिर ropeway and rapid transport system की आगे आपकी आ जाएगी, टोटल पोस्ट 2 रहेंगी। इनके ये पोस्ट कोड 1012 यहाँ पर पोस्ट नहीं है, ये आपको देखने को मिलेंगे इनके पोस्ट कोड, जो पोस्ट कोड होते हैं 1012 पोस्ट कोड, तो ये पोस्ट कोड देखने को मिलेंगे आपको इनके। चलिए आगे नीचे ropeway and rapid transport system आगे रोपवे एंड ट्रांसमिशन जल्दी जल्दी से करते हैं क्योंकि आपके लिए टाइम काफ़ी कम है और हमारे लिए भी टाइम बच जाएगा आप सभी का। तो technical education vocation and industry training Sundernagar, technical education Sundernagar, technical ये सभी सुंदरनगर के लिए निकली हुई हैं, मतलब वो ऑल हिमाचली अप्लाई कर सकते हैं बट सुंदरनगर में निकली हुई हैं। एचपी हॉर्टिकल्चर प्रोसीजर मार्केटिंग भी निकली हुई है। फिर यहाँ पर सारे सभी जो है वो आपको हॉर्टिकल्चर की देखने को मिलेंगी। बाकी पोस्ट यहाँ पर आप खुद देखते रहना कि कितने कितने पोस्टों पर आपकी भर्ती हो रही है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। फिर थर्टी नंबर पर आ जाती है आपकी पंचायती राज ऑडिटर पंचायत में वन पोस्ट देखने को मिलेगी। चलिए नीचे health safety and regulation food safety officer की आयुष विभाग में आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट की, हिमाचल प्रदेश टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन में आपकी रिक्वायरमेंट आउट की गई है। फिर चलिए नीचे डिप्टी कमिश्नर लाहौल स्पीति में जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की आपको देखने को मिलेंगी vacancy. Various department junior scale stenographer की रिक्वायरमेंट देखने को मिली, जिसमें इलेक्शन डिपार्टमेंट, इलेक्शन कमीशन और रेवेन्यू डिजास्टर मैनेजमेंट में देखने को मिलेंगी आपको पोस्ट। बद्दी बरोटी वाला Nalagarh development authority junior civil की आपको देखने को मिलेगी। फिर एक और पोस्ट आपको जो है वो जूनियर ड्राफ्ट्समैन की बद्दी में देखने को मिलेगी। फिर हमारी ट्वेंटी वन नंबर की पोस्ट आती है एच आर टी सी विभाग में कंडक्टर की पोस्ट देखने को आपको मिलेंगी। काफ़ी कमेंट्स आते थे कि कब तक आपकी भर्ती आ सकती है, तो हमने कहा हुआ था कि आपको 2023 में देखने को मिल सकती है भर्ती, बट 2022 में ही आपकी भर्ती आ गई है। तो ये आप शुक्र मनाइए कि आपकी भर्ती यहाँ पर आउट कर दी गई है कंडक्टर की।
कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के ऊपर होगी, तीन सौ साठ वैकेंसी है आपकी। फिर Himachal Pradesh transport corporation assistant programmer की होगी। फिर रेवेन्यू डिजास्टर मैनेजमेंट में सुपरवाइजर और स्टेट इमरजेंसी की आपको देखने को मिलेगी। Food civil supplies and consumer affairs की देखने को मिलेंगी। तो ये सभी देखने को मिलेंगी, आप खुद देखते रहिए यहाँ पर जो जो मेन मेन आएंगी जो आपके लिए महत्वपूर्ण है वो मैं आपको बताता जाऊँगा। बाकी आप खुद देख सकते हैं यहाँ पर जो ऑफिशियल अपडेट चला हुआ है, यहाँ पर आप खुद पढ़ते रहिए। आपको कोई वैकेंसी अगर देखने को मिलती है तो उसको आप यहाँ पर स्टॉप कर सकते हो। तो यहाँ पर टेक्निकल एजुकेशन वोकेशनल की काफ़ी पोस्ट निकली हुई है सुंदरनगर में, वोकेशनल की काफ़ी पोस्ट देखने को मिलेंगी आपकी। तो ये सभी पोस्ट जो इस टाइम दिख रही हैं आपको सभी वोकेशनल की देखने को मिल रही हैं। पॉलिटेक्निक कॉलेज है जो आपका सुंदरनगर में। फिर आ जाती है आपकी Himachal Pradesh state pollution control board की, तो यहाँ पर फोर्टीन पोस्ट है। फिर पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की है सेवन पोस्ट। फिर state control board data entry operator की तीन पोस्ट होंगी। फिर पोल्यूशन की चल पड़ी यहाँ पर हिमाचल प्रदेश स्टेट पोल्यूशन की आपको वेरियस पोस्ट देखने को मिलेंगी। फिर Himachal Pradesh state civil supplies corporation limited की जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की रिक्वायरमेंट देखने को मिलेगी। Health and family welfare operation theatre assistant की पोस्ट देखने को मिलेगी। फायर सर्विस की पोस्ट, सब फायर ऑफिसर की पोस्ट यहाँ पर देखने को मिलेंगी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी आपको नीचे बताई जाएगी, तो ध्यान से सुनते रहना अभी तक। फिर elementary education junior basic JVT की पोस्ट देखने को मिलेंगी। यहाँ पर अपना अपना डिस्ट्रिक्ट आप खुद चूज़ कर लीजिए, यहाँ पर अपना अपना डिस्ट्रिक्ट खुद चूज़ करते रहिए आप कि किस कितनी कितनी वैकेंसी आपको देखने को यहाँ पर मिल रही है। ये रही है, ऐसे रखा हुआ है तो इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। यहाँ पर ये देख सकते हो आप, धीरे धीरे मैं ले रहा हूँ यहाँ पर, तो आप खुद भी इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर 66 नंबर की आयुष विभाग में ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट की रिक्वायरमेंट देखने को मिलेगी। फिर एक बार से बद्दी में आपको देखने को मिली है। फिर H P S C V L में आपको जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की पोस्ट अठहत्तर देखने को मिलेंगी। Himachal Pradesh horticulture procedure marketing and processing corporation में आपको पोस्ट देखने को मिलेंगी। फिर ये सभी हॉर्टिकल्चर में आपको देखने को मिलेंगी जो भी पोस्ट आपको दिख रही हैं। फिर जहाँ पर हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर की देखने को मिली, हिमाचल प्रदेश स्टेट सब सिविल सप्लाईज कॉरपोरेशन में आपको पोस्ट देखने को मिलेंगी। एनिमल हस्बेंड्री में लेबोरेटरी असिस्टेंट रेडियोग्राफर की देखने को मिलेगी। तो पुलिस की आखिरकार उन्होंने पोस्ट आउट कर दी गई है। Police sub inspector of police SI की रिक्वायरमेंट आउट कर दी गई है। एज 21 से 26 साल रहेगी, ध्यान रखिए आप सभी। 28 ग्रैंड टोटल रहेंगी। फीमेल के लिए 18 पोस्ट होंगी और फीमेल के लिए 28 पोस्ट, कुल मिलाकर आपकी 28 पोस्ट यहाँ पर देखने को मिलेंगी। एच फायर सर्विस सर्विसेज में फायरमैन की पोस्ट आउट कर दी गई हैं। 79 फायर सर्विसेज की पोस्ट फायरमैन की रहेंगी। चलिए नीचे, चलिए नीचे जल्दी से। अब मैं आपको बताता हूँ मिनिमम क्वालिफिकेशन। तो मिनिमम क्वालिफिकेशन मैं मेन मेन टॉपिक्स की बताऊंगा, जैसे आपका सब इंस्पेक्टर हो गया, आपका दूसरे हो गए, उनकी बताऊंगा मैं मेन मेन यहाँ पर जिनकी चाहिए हमें, क्योंकि जिनके कमेंट्स हमें ज़्यादा आते थे हम उन पर फोकस ज़्यादा करेंगे यहाँ पर। तो जो हमारा आ, सबसे पहले एच आर टी सी वगैरह आते हैं। H R T C conductor वाले क्या होते हैं, कंडक्टर वालों को सभी को पता है 12th पास होना ज़रूरी है। 12th पास होना सिर्फ ज़रूरी है। आपका टेस्ट लिया जाएगा वहाँ पर, उसी के आधार पर आपको रखा जाएगा। आपका एक रिटन टेस्ट करवाया जाता है ओ एम आर शीट पर। H P S S C जो है कंडक्ट करवाती है टेस्ट को, तो वो आपको देना पड़ेगा। चलिए अब नीचे सब इंस्पेक्टर का क्या हाल है वो देख लेते हैं जल्दी से। तो जहाँ पर चलते हैं नीचे जो जो होते हैं, बाकी IT lab वगैरह आपको पता होगा जो जो होते हैं इन्होंने। इंस्ट्रक्टर की पोस्ट आपकी आ, की गई है, instructor para pump operator mechanic, instructor basic. तो मुझे ये भी पोस्ट आती है कि इंस्ट्रक्टर की पोस्ट कब आउट की जाएंगी, तो इंस्ट्रक्टर की पोस्ट भी आउट कर दी गई हैं। तो यहाँ पर चलिए नीचे जो हमारी पोस्ट दूसरी हैं एच पी एस आई की जो सब इंस्पेक्टर की पोस्ट आउट की गई है उसके लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगी हुई है। तो वैसे तो हमें पता है उसके लिए होती है मिनिमम क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन पास, सिर्फ ग्रेजुएशन पास वाले उसे अप्लाई कर सकते हैं और उनका भी एक प्रीलिमिनरी प्लस मेन टेस्ट होगा तो वो उनको करना पड़ेगा। तो ये इंस्ट्रक्टर इंस्ट्रक्टर की काफ़ी पोस्ट यहाँ पर मिल रही हैं हमें। तो देख सकते हैं एक हज़ार सतासी पोस्ट नंबर पर आपको देखने को मिल रही है सब इंस्पेक्टर की पोस्ट। तो यहाँ पर है क्या यहाँ, तो सब इंस्पेक्टर की पोस्ट के लिए ग्रेजुएट होना पास है सबसे पहले, ये मिनिमम क्वालिफिकेशन होती है ग्रेजुएट पास। फिर फिजिकल स्टैंडर्ड में आपको जनरल एंड ओबीसी के लिए हाइट पाँच छः चाहिए और पाँच दो चाहिए फीमेल के लिए, एस सी एस टी के लिए पाँच चार और पाँच जीरो चाहिए। फिर चेस्ट होती है इकतीस गुणा बत्तीस और उनतीस गुणा तीस, पंद्रह सौ मीटर रेस वगैरह होती है, ये सभी को पता है। तो इस प्रकार की आपकी जो है वो यहाँ पर होती है। फिर फायरमैन के लिए क्या है यहाँ पर, member of Himachal Pradesh home guard का हो अगर होमगार्ड वाले, या फिर एक्स सर्विसमैन, या फिर at least plus two pass होना चाहिए। तो ये सभी क्वालिफिकेशन जो है वो चल रही हैं आपकी इनके साथ। या फिर आपका शुड है possessed army first class certificate आपका हो तो वो सभी फायरमैन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये डेजिरेबल क्वालिफिकेशन है आप सभी के लिए। बाकी अप्लाई कब से होना वो मैंने आपको बता दिया है। मोड ऑफ सिलेक्शन आपके होंगे ऑब्जेक्टिव जो जो आपकी होंगी वो ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, क्योंकि H P S S C conduct करवा रही है तो इसमें कोई भी मेरिट लिस्ट वाली नहीं होगी। इसमें सभी में जो है वो आपका टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा, जिसमें सिलेबस वगैरह अगर आपको चाहिए तो नीचे सिर्फ आपने क्या करना है, कमेंट कर देना कि इस पोस्ट का हमें सिलेबस ला कर दो, हम जल्दी से जल्दी आपको सिलेबस प्रोवाइड करवाएंगे। बस एक कमेंट आपका वहाँ पर आना चाहिए कि इस पोस्ट के लिए सिलेबस प्रोवाइड करवाओ, तो हम सिलेबस की वीडियो आपके सभी के लिए बना देंगे। तो किसी और मन का डाउट है आपके मन में तो वो भी आपको बता सकते हैं। बाकी मैंने आपको बता दिया कि ऑनलाइन फॉर्म जो है वो आपके फिल होंगे, ऑनलाइन मोड होगा आपका, चाहे वो आप साइबर कैफ़े से फिल करवाइए, चाहे वो आप official website H P S S C पर जाकर फिल कर सकते हैं। तीस तारीख को लिंक जो है वो ओपन हो जाएगा, वहाँ पर आपकी थोड़ी सी रजिस्ट्रेशन वगैरह होगी तो वहीं से आप अप्लाई कर सकते हो। एग्जामिनेशन फ़ीस बता दें तो जनरल कैटेगरी वालों को तीन सौ साठ रुपये होती हैं, general I D P freedom fighter वालों को एक सौ बीस, S C S T O B C वालों को एक सौ बीस रुपया, और फीमेल कैंडिडेट्स होते हैं ex service man of H P Himachal Pradesh के, blind visually impaired of Himachal Pradesh के, उनके लिए कोई फ़ीस यहाँ पर नहीं रखी गई है। मोड ऑफ पेमेंट आपका ऑनलाइन ही होगा, जब आप फीस ऑनलाइन ही जमा करवा सकते हो। तो मेन मेन जो बातें आती हैं वो मैंने आपको बता दी, और किसी मन और किसी प्रकार का डाउट है तो वो नीचे आप कमेंट कर दीजिए, वहाँ पर आपको पूरी इन्फॉर्मेशन बता दी जाएगी। तो ये एक notification जो है वो H P S S C की तरफ से आज आउट कर दी गई है। तो वेरियस पोस्ट काफ़ी महत्वपूर्ण पोस्ट जो है टेंथ प्लस टू के लिए जारी जारी यहाँ पर हुई हैं।
तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स हैं वो तीस तारीख को अपने फॉर्म भर, भरना शुरू कर दीजिए और उनतीस तक अपने फॉर्म सबमिट करवा दीजिए। तो ये ऑफिशियल notification जो है वो हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से जारी की गई है।